So hello everyone, welcome back to our channel this Shivam Shukla and you are watching Scope Education. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to increaseproductivity while Studying। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो कोई भी व्यूज़, सब्सक्राइबर्स, पैसों के लिए नहीं बनाया गया है। ये वीडियो उन इंडिया के फ्यूचर जनरेशन के लिए जो लोग कुछ आगे इंडिया के लिए करना चाहते हैं लेकिन आज वो सही पाथ पर नहीं है। तो इस वीडियो में जो मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा वो आप अगर फॉलो करेंगे तभी आपके लिए वीडियो बेनिफिशियल है, नहीं तो नहीं बेनिफिशियल है। स्टार्ट करने से पहले जो लोग उस टाइप के स्टूडेंट जो देख रहे हैं जो कि कुछ करना चाहते हैं लेकिन लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, तो उनके लिए वीडियो बेकार है, क्योंकि बिना पढ़ाई किए कुछ भी नहीं हो सकता। चाहे आप हज़ारों motivationalvideos, हज़ारों स्ट्रेटजीज़ देख लें, आपको कुछ भी समझ में नहीं आएंगे जब तक आप खुद से पढ़ाई करने के लिए नहीं बैठेंगे। तो आपके लिए मैं यही कहूँगा कि सबसे पहले अपनी आदत डालिए और तभी आप इस वीडियो को देखिए, नहीं तो मत देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उन लोगों के लिए जो लोग पढ़ाई तो कर रहे हैं लेकिन उनके मार्क्स नहीं आ रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है वो ये है कि हम लोग एक या दो घंटा से ज़्यादा पढ़ रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट होंगे जो एक घंटा पढ़ते होंगे, जो दो घंटा पढ़ते होंगे, जो दो घंटा, चार घंटा, छः घंटा पढ़ते होंगे, लेकिन रिजल्ट जीरो है। अब मैं रिजल्ट जीरो क्यों बोल रहा हूँ, मार्क्स आ रहे होंगे लेकिन जो तुम्हें चाहिए, जो तुम्हें लगता है कि जितना तुम पढ़ाई कर रहे हो, तुम चार घंटा पढ़ाई कर रहे हो, जिस हिसाब से तुम पढ़ाई कर रहे हो उस हिसाब से तुम्हारे मार्क्स नहीं आ रहे, तो तुम्हारा रिजल्ट तो ज़ीरो ही होगा। तो एक चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूँ, मार्क्स इंपॉर्टेंट हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि आपने बहुत जगह देखा होगा कि marks are not important. Important हैं वो लोग जो बोल रहे हैं बोलने दीजिए, क्योंकि मार्क्स बताते हैं कि आपने कैसी पढ़ाई की, आपने कितना मतलब उसके लिए एफर्ट किया उस चीज़ के लिए जो आप करना चाहते हैं। आपको आगे चल के आईआईटी करनी है तो आपके मार्क्स ही बताएंगे कि आप आईआईटी में एंट्रेंस एग्ज़ाम में मतलब क्लियर किया कि नहीं किया। तो प्लीज़ इस बात को समझिए कि मार्क्स आर इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने सोल्यूशन नंबर वन की। तो सोल्यूशन नंबर वन है कि develop your interest in that subject. For example by watching practical video of light through a prism. मतलब कि अगर आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, फॉर एग्जांपल फिजिक्स पढ़ रहे हो, अब तुम्हें फिजिक्स में तुम्हारा इंटरेस्ट है नहीं, फिजिक्स में तुम्हारे कम कम मार्क्स आ रहे हैं, तुमको पता है, ठीक है, तुम मैथ पढ़ रहे हो, तुम्हारा इंटरेस्ट है नहीं लेकिन तुम पढ़ रहे हो ज़बरदस्ती, तो भाई तुम चाहे जितना रट लो जितना पढ़ लो तुम्हारे मार्क्स में इंक्रीज़ नहीं होगा, तुम्हारा जो रिजल्ट जो ज़ीरो है वही ज़ीरो रहेगा, क्योंकि जब तक तुम इंटरेस्ट डेवलप नहीं करोगे तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। जैसे मोबाइल चलाने में तुम्हारा इंटरेस्ट है तो तुम्हें मोबाइल के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता होंगी दूसरे लोगों से, ठीक है, तो वैसे ही तुम्हें इंटरेस्ट डेवलप करने का पड़ेगा। अब इंटरेस्ट कैसे डेवलप होगा? अब देखो केमिस्ट्री जैसे मुझको कम समझ में आती थी, ठीक है, तो मुझे कम अच्छी लगती थी, उसमें मेरे मार्क्स कम थे नाइन्थ में। जब मैंने पहली बार अपना टर्म वन एग्जाम दिया, मुझे लगा यार इसमें कम मार्क्स है, मैंने पढ़ाई तो भाई यार चार चार घंटे मैं केमिस्ट्री पढ़ा था, मैंने फिजिक्स और बायो में कम ध्यान दिया था क्योंकि फिजिक्स और बायो मुझे समझ में आ रही थी, उसमें मेरा इंटरेस्ट था, लेकिन केमिस्ट्री में तो क्या किया मैंने, यूट्यूब पर मैंने सर्च किया वीडियोस कि मतलब इससे सोडियम रिएक्ट करता है सी एल से तो क्या बनता है, कैसे होता है, ये प्रैक्टिकल वीडियो। वैसे आप प्रैक्टिकल वीडियो सर्च कर सकते हो, जैसे किसी को फिजिक्स नहीं पसंद है तो फिजिक्स के प्रैक्टिकल वीडियो, लाइट चैप्टर है क्लास टेन में, जैसे नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं, उसका प्रैक्टिकल वीडियो सर्च करो कि लाइट कैसे एक्चुअल में पास होती है, ठीक है, रे डायग्राम पढ़ लिया, ठीक है, रट लिया, हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन समझो तो कि कैसे पास होती है, कैसे क्या होता है एक्चुअल जब आप समझोगे तो उसमें आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए। अगर तुम्हारे अंदर उस चीज़ के लिए इंटरेस्ट नहीं है फिर चाहे तुम भाई जितनी मेहनत कर लो कोई भी चीज़ काम नहीं आएगी। तो प्लीज़ सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि इंटरेस्ट डेवलप करो उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, जितने भी सब्जेक्ट हो, मान सकता हूँ मैं, जैसे मेरा केमिस्ट्री और मैथ में है, ठीक है, मेरे मैथ में आते हैं हंड्रेड में नाइन्टी नाइन्टी नाइन, लेकिन मेरा उतना इंटरेस्ट नहीं है। अब मैथ में इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें, जितने ज़्यादा क्वेश्चन लगाओगे। अब क्वेश्चन कैसे लगाने हैं, शुरू में तुम्हें इंटरेस्ट डेवलप करना है ना, वो क्वेश्चन लगाओ जो तुम्हें आते हैं। तो इससे ये रहेगा कि तुमको आ रहा है, जब मैथ के सवाल आते हैं लोगों को तो वो काफ़ी अच्छा लगता है, उन्हें अच्छी लगने लगता है मैथ, ठीक है। तो यही पहले आपको करना पड़ेगा कि वैसे सवाल लगाओ अगर मैथ में इंटरेस्ट डेवलप करना है जो तुमको आते हैं, जो तुम लगा चुके हो, तो उससे तुम्हारा इंटरेस्ट एक डेवलप होगा। देखना चाहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऐसे ही मैं कहीं से उठा के नहीं ले आया हूँ, ये चारों जो पांच सोल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ, ये पांच सोल्यूशन मैं खुद फॉलो करता हूँ तब मैं तुमको बता रहा हूँ। तो देखते हैं सोल्यूशन नंबर टू। तो सोल्यूशन नंबर टू ये है कि जब भी तुम कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो उसे ज़्यादा देर तक पढ़ने की कोशिश करो, या तुम कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो तो उसे पूरा कंप्लीट करो। फिर भाई तुम चाहे इलेवन ट्वेल्थ में हो, tenth ninth eight seven six कोई भी क्लास में हो, अब समझना क्यों, ये जो मैं पांच सोल्यूशन बताऊंगा, ये पांच सोल्यूशन एक दूसरे से लिंक्ड है। समझना कैसे, अब तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। अब ये नहीं दस मिनट पढ़ लिया तो इंटरेस्ट डेवलप हो गया, ऐसे इंटरेस्ट डेवलप नहीं होगा, ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी तब इंटरेस्ट डेवलप होगा, ठीक है। तो पूरा तो अगर तुम पढ़ने को बैठे, भले ही तुम्हें चार चैप्टर कंप्लीट करने अलग अलग चार सब्जेक्ट के, सोचा तुमने चार करने हैं, तो ये समझ लो अगर तुम्हें चार करने तो ये नहीं आधा चा-, पहले का आधा कर लिया, दूसरे का आधा कर लिया, तीसरे का आधा, चौथे का आधा, ऐसे इंटरेस्ट डेवलप नहीं होता है। इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए सोल्यूशन जो टू बता रहा हूँ मैं कि अगर तुमने कोई भी चैप्टर लिया है, मान लेते हैं लाइट लिया है, क्लास टेन में चैप्टर है फिजिक्स का, तो चाहे भले ही उसको लेक्चर नौ घंटे का हो, पाँच घंटे का हो, दो घंटे का हो, पूरा लेक्चर अगर तुम यूट्यूब से देख रहे हो तो यूट्यूब से पूरा चैप्टर पढ़ो, पूरा थ्योरी पढ़ो, क्वेश्चन मत लगाओ, थ्योरी पूरी पढ़ो। अगर तुम थ्योरी पढ़ रहे हो, अगर तुम सवाल लगा रहे हो तो जितने भी एन सी ई आर टी के सवाल, भाई साठ सवाल हो, दो सवाल हो, सौ सवाल हो, पूरे लगाओ, ऐसे ही इंटरेस्ट डेवलप होगा, नहीं तो कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। ये बात थोड़ी अजीब लग रही होगी क्या पूरा चैप्टर कंप्लीट करना, हाँ करना पड़ेगा, वो फिर एस एस टी हो जाए तुम्हारी, चाहे तुम्हारा हिंदी हो जाए, चाहे इंग्लिश हो जाए, कोई भी हो, इंटरेस्ट डेवलप करना है तो ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा मतलब लगातार पढ़ना होगा। तो ऐसा पढ़ो, जब पढ़ने को बैठो सोच के बैठो कि यार मुझे दो से ढाई घंटा पढ़ना ही पढ़ना है। अब वो नौ घंटे का लेक्चर हो, इलेवंथ में हो, जैसे इलेवंथ में आओगे तो लंबे लंबे लेक्चर हो जाएंगे, ठीक है। यूट्यूब में अगर पढ़ते हैं कुछ लोग तो कोचिंग में पढ़ते हैं तो कोचिंग में पूरा कंप्लीट करो, भले ही सर कंप्लीट नहीं करा रहे पूरा, मत कराने सर को, जितना तुमने पढ़ लिया उतना तो पढ़ के आ गए हो, जितना बचा हुआ उतना तुम यूट्यूब से पढ़ सकते हो या खुद से पढ़ सकते हो, ठीक है। कम समझ में आएगा कोई बात नहीं, लेकिन पढ़ो, तो ज़्यादा देर तक पढ़ोगे तभी आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा। ये था सोल्यूशन नंबर टू। अब देखते हैं सोल्यूशन नंबर थ्री के बारे में। तो सोल्यूशन नंबर थ्री ये है कि avoid taking breaks while studying, motivational video, strategy video, ये सब मत देखो। सबसे पहला ब्रेक नहीं लेना है बिल्कुल भी। अगर पढ़ रहे हो ढाई घंटा बोर हो रहे हो, ठीक है, ब्रेक नहीं लो। ब्रेक का क्या होता है, प्रॉब्लम ये हो जाती है कि हम ब्रेक लेते हैं कि पाँच मिनट का, चलो पाँच मिनट नहीं पढ़ेंगे, और वो पाँच मिनट कब पचास मिनट में जब बदल जाता है नहीं पता चलता। तुम हज़ारों वीडियोस भी यूट्यूब पे इसके ऊपर देख लो, कोई भी फ़ायदा नहीं करेगी। क्या निकलेगा, सर्च करोगे कि जब हम ब्रेक लेते हैं यूट्यूब पढ़ाई के वक्त यूट्यूब में सर्च करोगे तो वहाँ पे वीडियो आ जाएंगी कि ब्रेक को कैसे अवॉइड करें, मतलब कैसे कम करें। अगर पाँच मिनट के ले रहे हैं तो पाँच मिनट का क्यों रहने दें, पचास मिनट ना कन्वर्ट करें, तो वहाँ को निकल आएंगे strategy video, strategy motivation, strategy motivational videos नहीं देखनी। मोटिवेशनल तो देखनी नहीं है, कोई मोटिवेशन काम नहीं आएगा जब तक तुम खुद से नहीं पढ़ोगे।
इस बात को ध्यान रखना। स्ट्रैटेजी की बात रही तो दूसरों की स्ट्रैटेजी कभी काम नहीं आएगी। वो जो दूसरे स्ट्रैटेजी बताते हैं वो अपनी स्ट्रैटेजी बताते हैं, ना कि तुम्हारी बताते हैं, ठीक है। हाँ, मान सकता हूँ कुछ की स्ट्रैटेजी तुम्हारे साथ मतलब मिलजुल सकती है। तो मेरे भी वीडियोज़ देख लेना जितने भी मैंने थंबनेल में वहाँ पर भले ही लिखा हो स्ट्रैटेजी वीडियोज़, क्योंकि क्या है तुम लोग का माइंडसेट ऐसा है कि तुम लोग को देखना है स्ट्रैटेजी सर्च करना है दूसरों की, लेकिन मैं उसमें कभी भी स्ट्रैटेजी नहीं बताता हूँ। क्यों? मुझे पता है कि तुम्हें खुद की स्ट्रैटेजी बनानी होगी, दूसरों की स्ट्रैटेजी मत फॉलो करो। वो कैसे पढ़ते हैं उनके पढ़ने का तरीका अलग है, तुम्हारे पढ़ने का तरीका अलग है, मेरे समझने का तरीका अलग है, तुम्हारे समझने का तरीका अलग है, सबका अलग अलग तरीका है। तो स्ट्रैटेजी वीडियोज़ मत देखो दूसरों की, ठीक है, खुद की स्ट्रैटेजी बनाओ, वो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। तो प्लीज़ ये सोल्यूशन नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट है और तुम देख पा रहे होगे ये दूसरे पिछले जो, जो दो सोल्यूशन बताए उनसे ये लिंक है, ठीक है। तो देखते हैं सोल्यूशन नंबर फोर। सोल्यूशन नंबर फोर ये है कि एक टाइम टेबल ना बना करके कि इक्कीस दिन का प्लान बनाओ। टाइम टेबल फॉलो करना बहुत ही मुश्किल होता है, नाइन्टी नाइन परसेंट लोग नहीं कर पाते, मैं खुद नहीं कर पाता हूँ। इक्कीस दिन का प्लान क्या होता है, मतलब कि तुमने ये जगह कोटा फैक्ट्री देखी, वहाँ पे भी सुना होगा ट्वेंटी वन डेज़ प्लान, वो बात अलग है, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ बता रहा हूँ, ट्वेंटी वन डेज़ का प्लान बनाओ कि इक्कीस दिन में मुझे इतनी चीज़ें करनी है, ये ये करना है। इक्कीस दिन में अगर तुमने कर लिया तो ठीक है, मैंने अचीव कर लिया गोल, बढ़िया है। फिर अगले इक्कीस दिन का बनाओ, फिर अगले इक्कीस दिन का बनाओ। देखोगे तो तुम ये एक टाइम टेबल के तरीके ही है, लेकिन टाइम टेबल तुम्हें एक बाँध देता है, एक मतलब एक बंधन में कर देता है कि नहीं तुम्हें दो से तीन बजे तक यही पढ़ना है तो यही पढ़ना है। ये मत करो, इक्कीस दिन का प्लान बनाओ। अगर तुमने बोला कि तुम हम हर डेली मुझे दो चैप्टर कंप्लीट करने हैं, फिर वो चाहे किसी भी सब्जेक्ट के, मैं कभी भी कोई भी सब्जेक्ट उठा सकता हूँ, तो डेली मैं वो कंप्लीट करूँगा। और देखो इक्कीस दिन में मुझे ये इतना इतना टोटल मान लो तुम्हें इक्कीस दिन में इक्कीस चैप्टर कंप्लीट करने हैं, इलेवंथ क्लास में जैसे तुम इक्कीस दिन में इक्कीस चैप्टर कंप्लीट करने हैं, तो डेली में चाहे वो नौ घंटे का लेक्चर हो दस घंटे का हो, मैं बिना ब्रेक लिए लगातार पढ़ूंगा, ठीक है। तो इससे इंटरेस्ट भी डेवलप होगा और देखना तुम्हारे मार्क्स में भी डिफरेंस पड़ेगा इस वीडियो को देखने के बाद। लेकिन ये वीडियो तभी हेल्पफुल होगी जब तुम इस वीडियो को अपनी अपनी रियल लाइफ में फॉलो करोगे। ये नहीं कि कुछ लोग वीडियो देख लेंगे, अरे ठीक है चलो कोई बात नहीं देख लिया, जोश में होंगे हाँ बिल्कुल फॉलो करेंगे, अगले दिन से फिर वही ढर्रे पे आ गए, ठीक है। तो जो मैं टिप नंबर फाइव बताऊंगा ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, और वो जो सत्तर परसेंट लोग जो इस वीडियो को देखने के बाद भी नहीं फॉलो करेंगे, अगर उन्होंने टिप नंबर फाइव सुन ली तो वो पूरा वीडियो उनका बदल जाएगा और देखना सेवेंटी से वो थर्टी परसेंट लोग आ जाएंगे, जितने भी लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, और वो लोग ज़रूर फॉलो करेंगे इस वीडियो की टिप को। तो देखते हैं tip number five. Tip number five ये कि चार टिप फॉलो करो। अगर ये चार टिप फॉलो नहीं करोगे तो ये वीडियो तुम्हारे लिए बेकार है। इस वीडियो से तुम्हें तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, मेरा ये फ़ायदा होगा, मुझे व्यूज़ मिल जाएंगे, मुझे लाइक मिल जाएंगे, मुझे पैसे मिल जाएंगे, ठीक है। तुम्हें कुछ दिनों के लिए अभी इक्कीस दिन, जैसे मैंने बताया इक्कीस दिन का कोई अपना प्लान बनाओ, खुद से बनाना है, दूसरे का यूट्यूब में मत सर्च करना कभी भी, ठीक है, ध्यान रखना। भले ही मैंने भी प्लान डाले हो मत देखना, ठीक है, वो सब व्यूज़ के लिए लोग करते हैं, इस बात को जान लो। ये वीडियो मैंने पहले ही बताया मैं व्यूज़ के लिए नहीं बना रहा हूँ। तो कुछ दिनों के लिए इंस्टाग्राम, फेसबुक ये सब बंद कर दो। मानता हूँ व्हाट्सएप नहीं बंद कर सकते क्योंकि उसमें स्कूल का वर्क ये सब आता है, हम स्टूडेंट है, ठीक है, ये मानता हूँ, ये बात सही है। व्हाट्सएप टेलीग्राम छोड़ करके यूट्यूब में से पढ़ना होता है। यूट्यूब से थोड़ा डिस्ट्रैक्शन कम करो। अगर डिस्ट्रैक्शन कैसे कम करना है वो भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, देखने की कोई ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल तुम्हें, क्योंकि तुमने ये चार टिप जो मैंने बताई अभी वो तो अगर फॉलो कर लोगे तो तुम्हारे लिए वीडियो बेनिफिशियल हो जाएगा। तो प्लीज़ इन पाँचों टिप को फॉलो करो। जो पाँचवीं टिप है मतलब चार टिप को फॉलो करो। तभी मैंने कहा था पाँच टिप बहुत इंपॉर्टेंट है। फेसबुक जिसने बनाया वो खुद फेसबुक नहीं यूज़ करता है क्योंकि वो पैसे बनाने में लगा हुआ है। जब तुम्हारे पास पैसे ही नहीं होंगे तो तुम क्या फेसबुक चलाओगे कि जब तुम्हारे पास मोबाइल ही नहीं होगा, जब तुम्हारे पास पैसे नहीं होंगे तो मोबाइल कहाँ से खरीद लोगे? आज तो तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें मोबाइल दिला दिया, आज तो तुम फेसबुक यूज़ कर ले हो, लेकिन कल तुम्हें पैसे नहीं होंगे, तुम कुछ करोगे ही नहीं, तो तुम्हारे पास जब पैसे नहीं होंगे तो ना तुम फेसबुक व्हाट्सएप यूट्यूब कुछ चला ही नहीं पाओगे। तो अगर आज तुमने सेक्रीफाइस कर लिया तो कल तुम्हारे लिए बहुत बढ़िया होगा, लेकिन अगर आज तुमने सेक्रीफाइस नहीं किया जिस चीज़ के लिए, तो वही चीज़ तुम्हारे लिए एक सेक्रीफाइस बन जाएगी। इस बात को ध्यान रखना। होप वीडियो पसंद आया हो और सब्सक्राइब लाइक शेयर ये सब मैं नहीं बोलूँगा इस वीडियो में, क्योंकि ये बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो मैं बहुत दिनों सोच रहा था कि इस पर बात करूँ, डिस्कशन करूँ। तो प्लीज़ इनको फॉलो करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।